नमस्कार, आप देख रहे हैं KHABAR MEDIA। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर, जिसमें आपको बताऊंगा कि कैसे Sushant Singh Rajput केस में आ रही है सबसे बड़ी खबर। साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि कोरोना वायरस को एक बार फिर से लेकर डब्ल्यू एच ओ ने चेतावनी दी है। साथ ही साथ मैं आपको बताऊंगा कि भारतीय क्रिकेट टीम पूरी तरह से हो चुकी है ढेर। इसके साथ ही मैं आपको बताऊंगा कि प्रधानमंत्री मोदी आज करने वाले हैं पूरे देश को संबोधित। तो ऐसी ही तमाम बड़ी खबरें हैं जिसके बारे में जानना आपके लिए बहुत जरूरी है, इसलिए आप सभी हमारे इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। साथ ही हमारी आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करके शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो चलिए बात करते हैं सीधे पहली बड़ी खबर से। दोस्तों, आपको बता दें कि एक बार फिर से डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना वायरस को लेकर पूरी दुनिया को चेतावनी दी है और कहा है कि कोरोना को दोबारा जोर पकड़ने से रोकने के लिए स्वास्थ्य ढांचे को मजबूत बनाना चाहिए पूरे देश को। दोस्तों, दुनिया में कोरोना का कहर तेज है। चीन से शुरू हुआ कोरोना का प्रकोप पिछले डेढ़ साल से बरकरार है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने रविवार को दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के अपने सदस्य देशों से कोविड नाइन्टीन को दोबारा जोर पकड़ने से रोकने के लिए जन स्वास्थ्य ढांचे को मजबूत बनाने, सामाजिक दूरी के नियमों का कड़ाई से कार्यान्वयन और टीकाकरण तेज करने की अपील की है। इसका मतलब यह है कि कोरोना वायरस एक बार फिर से खतरनाक रूप ले सकता है और हम सभी को इससे अभी भी सावधान रहने की जरूरत है। चलिए बात करेंगे अब हम सीधे एक और बड़ी खबर की। तो दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि आज है योग दिवस, यानी कि 21 जून को आप सभी को पूरे देश में हर कोई योग मनाता हुआ देखने को मिलने वाला है। अब इसी को लेकर हमारी अगली बड़ी खबर है, योग दिवस पर शुरू हो रहा है वैक्सीनेशन का अगला चरण। 18 साल से ऊपर के लोगों को मिलेगी मुफ्त वैक्सीन, पूर्व रजिस्ट्रेशन अनिवार्य नहीं। जी हाँ, अगर आप भी दोस्तों अभी तक अपना वैक्सीनेशन नहीं करवा पाए, यानी कि कोरोना वायरस की वैक्सीन आपको नहीं लगी है, तो इस खबर को जानने के बाद आपकी टेंशन कम होने वाली है। क्योंकि पहले ऐसा था कि आपको कोविन ऐप पर रजिस्ट्रेशन करवाना था कोरोना वायरस की वैक्सीन लगवाने से पहले, लेकिन अब ऐसा कुछ भी नहीं है और 18 जून से दोस्तों इसको लेकर पूरी तरह से प्रक्रिया चालू होने वाली है, जिसमें आप सभी को कोरोना वायरस की वैक्सीन लगेगी। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो भारत ने न्यूजीलैंड के सामने घुटने टेके, अड़सठ रन में ही गंवा दिए सात विकेट, पहली पारी सिर्फ और सिर्फ दो सौ सत्रह रनों पर हो गए ढेर। जी हां, आपको बताया दोस्तों कि टीम इंडिया बहुत बुरी तरह से न्यूजीलैंड के सामने घुटने टेकते हुए नजर आई, जहां हमने देखा कि ओपनिंग पार्टनरशिप के अलावा कोई भी पार्टनरशिप ज्यादा अच्छी चल ना सकी और लगातार एक के बाद एक विकेट गिरते गए टीम इंडिया के। और आलम यह है कि अब टीम इंडिया दो सौ सत्रह रनों पर ही ऑल आउट हो चुकी है। और वहीं न्यूजीलैंड की बात करें तो दोस्तों न्यूजीलैंड ने अब तक एक सौ एक रन बना लिया है और सिर्फ एक ही विकेट गिरा है। इसका मतलब यह है कि न्यूजीलैंड भारत से इस मैच में बहुत आगे चल रही है और ऐसा लग रहा है कि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप न्यूजीलैंड जीत भी सकती है। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो जम्मू कश्मीर के आठ जिलों में वीकेंड कर्फ्यू से राहत, लेकिन रात में जारी रहेंगी पाबंदियां। जी हां, जम्मू कश्मीर में राज्य कार्यकारी समिति ई एस ई ने रविवार को बीस जिलों में से आठ में सप्ताहांत कोविड कर्फ्यू हटाने की घोषणा की है। साथ ही कोविड महामारी के हालात में सुधार के मद्देनजर पाबंदियों में ढील दी है।
एक आधिकारिक आदेश के मुताबिक कश्मीर के शोपियां, गंदरबल और बांदीपोरा में, जबकि जम्मू संभाग के जम्मू, सांबा, कठुआ, रियासी और उधमपुर जिलों में रात्रिकालीन कर्फ्यू लागू रहेगा। तो साफ है जम्मू कश्मीर में अब आपसी को एक बार फिर से अनलॉक की प्रक्रिया पूरी तरह से देखने को मिलने वाली। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो पीएम मोदी कल सुबह साढ़े छह बजे योग दिवस कार्यक्रम को करने वाले हैं संबोधित। जी हां, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दोस्तों सुबह आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के अवसर पर आयोजित होने वाले एक कार्यक्रम को संबोधित करने वाले हैं। इस बार योग दिवस का मुख्य विषय वस्तु तंदुरुस्ती के लिए योग है। मोदी ने ट्वीट करके कहा है कि आज हम 21 जून को सुबह साढ़े छह बजे ये पूरा का पूरा कार्यक्रम करने वाले हैं। इसलिए दोस्तों आप सभी को प्रधानमंत्री मोदी का ये भाषण देखना चाहिए, क्योंकि इसमें आप सभी को पता चल पाएगा कि आप सभी को फिट रखने के लिए योग कितना जरूरी है। चलिए बात करेंगे अब हम सीधे एक और बड़ी खबर की। तो मानस राष्ट्रीय उद्यान में 30 से बढ़कर 46 हो चुकी है बाघों की संख्या। एक साल में 50% से ज़्यादा हुई है बढ़ोतरी। दोस्तों ये बहुत अच्छी खबर है। महामारी के इस दौर में असम के मानस राष्ट्रीय उद्यान में बाघों की संख्या अब 30 से बढ़कर के सीधे 46 हो गई है। इसके बाद दोस्तों देखने को मिल रहा है कि बाघों की जो संख्या है उसमें लगभग 50% से ज़्यादा की बढ़ोतरी हुई है और इसके बाद इस राष्ट्रीय उद्यान के जो मालिक हैं वो भी बहुत ज़्यादा खुश हैं और वो कह रहे हैं कि ये सिर्फ बाघों की प्रगति नहीं है बल्कि ये प्रगति है हमारे देश की। चलिए मैं आपको लेके चलता हूं सीधे एक और बड़ी खबर की तरफ। तो जी हां, आपको बता दें Sushant Singh Rajput केस में आ रही है सबसे बड़ी खबर। दोस्तों अर्नब गोस्वामी ने भी हाल ही में कुछ ऐसे सबूत एनसीबी और सीबीआई को सौंपे हैं, जिसके बाद आने वाले दिनों में आप सभी देखेंगे कि Sushant Singh Rajput का केस सॉल्व हो जाएगा और पता चल जाएगा कि आखिर Sushant Singh Rajput को किसने खत्म किया था। आपको बता दें अर्नब गोस्वामी लगातार Sushant Singh Rajput केस में छानबीन कर रहे थे और ये अर्नब गोस्वामी की बहुत बड़ी जीत है कि अर्नब गोस्वामी ने इतना बड़ा कारनामा करके दिखा दिया है जिससे Sushant Singh Rajput का केस सॉल्व हो जाएगा। चलिए अब मैं आपको लेके चलता हूं सीधे एक और बड़ी खबर की तरफ। तो शिवसेना विधायक का सीएम उद्धव को पत्र लिखा, पीएम मोदी के साथ मेल मिलाप करना ठीक रहे। दोस्तों धन शोधन के आरोप में प्रवर्तन निदेशालय की निगरानी का सामना कर रहे शिवसेना विधायक प्रताप सरनाईक ने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे को पत्र लिखकर उनसे अपील की है कि बहुत देर होने से पहले भाजपा के साथ मेल मिलाप करना ही ठीक रहेगा। सरनाईक ने 10 जून के अपने पत्र में कहा है कि यद्यपि भाजपा से गठबंधन टूट गया है, लेकिन युति के नेताओं के बीच व्यक्तिगत और सौहार्दपूर्ण संबंध बने हुए हैं। इसका मतलब यह है कि एक बार फिर से दोस्तों शिवसेना बीजेपी का रुख कर सकती है, जिससे पता चलता है कि बीजेपी और शिवसेना के रिश्ते फ्यूचर में अच्छे भी हो सकते हैं। चलिए बात करेंगे हम सीधे एक और बड़ी खबर की। तो मैं कोई सौ पीस नहीं हूं जिसका इस्तेमाल चुनाव जीतने में किया जा सके, ऐसा कहना है नवजोत सिंह सिद्धू का। जी हां, कांग्रेस के पूर्व मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू ने एक बार फिर से पंजाब सरकार और कांग्रेस नेतृत्व पर हमला बोला है। उन्होंने कहा कि वह कोई सौ पीस नहीं है जिसका इस्तेमाल चुनाव जीतने में किया जा सके और न ही वह कांग्रेस में किसी पद के पीछे भाग रहे हैं। मालूम हो कि अगले साल पंजाब समेत पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाला है, जिसके लिए राजनीतिक दलों ने अभी से तैयारी शुरू कर दी है। उत्तर प्रदेश में जितिन प्रसाद के झटका देने के बाद अब पंजाब में नवजोत सिंह सिद्धू ने कैप्टन अमरिंदर सिंह सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। इसका मतलब यह है दोस्तों कि सिद्धू पूरी तरह से अब कांग्रेस से बगावत करने वाले हैं, जिसके बाद कांग्रेस की जो परेशानी है वो लगातार बढ़ती ही जाएगी।
चलिए मैं आपको लेके चलता हूं सीधे एक और बड़ी खबर की तरफ। तेलंगाना सरकार का बड़ा फैसला, एक जुलाई से खुलेंगे स्कूल और कॉलेज। जी हां, कोरोना वायरस की दूसरी लहर का प्रकोप अब कम होने लगा है। प्रदेश सरकारों ने संक्रमण दर कम होता है देखते हुए धीरे धीरे करके अनलॉक की प्रक्रिया शुरू कर। इसी बीच तेलंगाना सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। राज्य में पाबंदियां हटाने का निर्णय लिया गया है। साथ ही स्कूल कॉलेज को दोबारा खोलने की अनुमति दी गई है। राज्य कैबिनेट ने विभागों के अधिकारियों को प्रतिबंधों को हटाने के निर्देश दिए हैं। इसी के तहत एक जुलाई से बच्चे स्कूल भी जा सकेंगे। तो एक बार फिर से दोस्तों तेलंगाना में जनजीवन तो सामान्य हो रही है, इसके साथ साथ बच्चे अब एक बार फिर से स्कूल जा सकेंगे। उम्मीद करते हैं कि अब स्कूल और कॉलेज फिर कभी बंद नहीं होगा। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो केंद्र ने सुप्रीम कोर्ट से कहा कोरोना वायरस से मौत पर परिवार को नहीं दे सकते हैं मुआवजा। दोस्तों केंद्र ने उच्चतम न्यायालय को बताया कि कोविड 19 से जान गंवाने वाले लोगों के परिवारों को 4 लाख रुपए मुआवजा नहीं दिया जा सकता, क्योंकि वित्तीय बोझ उठाना मुमकिन है ही नहीं और केंद्र तथा राज्य सरकारों की आर्थिक स्थिति भी ठीक नहीं है। शीर्ष अदालत में एक हलफनामे में गृह मंत्रालय ने कहा है कि आपदा प्रबंधन कानून 2005 की धारा 12 के तहत न्यूनतम मानक राहत के तौर पर स्वास्थ्य आधारभूत संरचना बढ़ाने, प्रत्येक नागरिक को खास सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए ठोस और तेज कदम उठाए गए हैं। इसका मतलब यह है कि अगर कोरोना वायरस से किसी की जान चली भी जाती है तो भारत सरकार या फिर सुप्रीम कोर्ट उसमें पूरी तरह से सपोर्ट नहीं कर सकता। चलिए बात करेंगे एक और बड़ी खबर की। तो किसान आंदोलन से सबसे बड़ी खबर है, महामारी की रफ्तार कम पड़ते ही 26 जून को धरना, जुलाई में देश भर में प्रदर्शन। दोस्तों देश में कोरोना की रफ्तार बहुत कम हो गई है, राज्य धीरे धीरे अनलॉक की तरफ बढ़ रहा है। ऐसे में किसान संगठन भी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोलने की तैयारी में जुट गया है। किसान संगठन आंदोलन के सात महीने पूरे होने पर 26 जून को देश भर में राजभवनों पर धरना देंगे। संयुक्त किसान मोर्चा ने कहा है कि वह 26 जून को अपने विरोध प्रदर्शन के दौरान काले झंडे दिखाएंगे और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को ज्ञापन भी सौंपेंगे। जिसके बाद दोस्तों पूरी तरह से भारत को तैयार रहना चाहिए, क्योंकि ये एक बेहद ही गंभीर मामला हो सकता है और इसके बाद यहाँ पर काफ़ी बड़ा धरना प्रदर्शन हो सकता है, जिससे पूरे देश में हड़कंप मच सकता है और किसानों की एक बहुत बड़ी वार्निंग है, इसे भारत सरकार को बिल्कुल भी हल्के में नहीं लेना चाहिए। तो ये थी आज दिन भर की तमाम बड़ी और मुख्य खबर। वीडियो को लाइक करना, इसे शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।